नमस्ते, वैदिक राष्ट्र में आपका स्वागत है। ईश्वर की दया के बारे में, उसकी करुणा के बारे में एक प्रसंग पर आज हम चर्चा करेंगे। वैदिक राष्ट्र के साथ आप भी अगर इस प्रसंग को जानना चाहते हैं तो अंत तक बने रहें। वैदिक राष्ट्र को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आइए, एक बार पानी के जहाज से यात्रा करते हुए एक बुढ़िया को अचानक कुछ घबराहट सी होने लगी। वह केबिन के दरवाजे के पास बैठ गई और प्रार्थना करने लगी कि हे प्रभु, मेरे लिए एक संतरा भेज दो। तभी वहाँ से एक नास्तिक गुजरा, उसको एक मजाक सूझा, अपनी जेब में हाथ डाला और संतरे थे उसने बुढ़िया की ओर उछाल दिए, उसके हाथ में डाल दिए और जल्दी से दूर निकल गया। थोड़ी देर बाद वापस आया और बुढ़िया से पूछा और दे कि बड़े आनंद से संतरे खा रही हो? तो माई बोली कि हाँ बेटा, मुझे घबराहट सी हो रही थी, मैंने अपने प्रभु से प्रार्थना की, उसने मेरे लिए एक संतरे की जगह दो संतरे भेज दिए। देखो कितना दयालु है मेरा प्रभु। उस बुढ़िया की बातों में इतना प्रेम था, अपने ईश्वर के प्रति इतनी आस्था थी, इतना विश्वास था कि वो नास्तिक व्यक्ति सोचने पर विवश हो गया। उसने सोचा कि हाँ, कि सच में मेरे मन में ख्याल देने वाला, मेरे मन में अपने दो संतरे इसको देने का सुझाव देने वाला इसका ईश्वर ही तो नहीं है। उसको इस बात का एहसास हो गया कि प्रेम के द्वारा उस ईश्वर को भी मनाया जा सकता है। वो सर्वत्र सभी की आवश्यकताओं की पूर्ति करता है, उनकी प्रार्थनाओं को सुनता है। आप भी अक्सर किसी विपत्ति में फंसे, किसी समस्या से ग्रस्त हों, उससे प्रार्थना कीजिए, उसको पुकारिए, उसको याद कीजिए, वो अवश्य आपकी सुनेगा। ऐसा अक्सर भारतीय महापुरुषों ने कहा है, वेदों ने कहा है। वेद वेद विषयक जानकारी के लिए लगातार हमसे जुड़े रहें। वैदिक राष्ट्र चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अपने कीमती सुझाव कमेंट करके हमें बताएं। धन्यवाद।